Hey everyone, welcome back to the channel. This is Anu और इस वीडियो में हम आपका डिस्कस करने वाले हैं memorandum of association को, जो कि आपका company law का एक टॉपिक है और बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। मोस्टली एग्जाम में इस पे क्वेश्चन आता ही आता है, ठीक है। तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना। देखो, memorandum of association आपका क्या होता है, company जब एक फॉर्म होती है, ठीक है, कोई भी company हो, public company, private company, company जब फॉर्म होती है तो उसके उस टाइम पे हमारे बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स लगते हैं, ठीक है, company के फॉर्मेशन के लिए। तो उन्हीं डॉक्यूमेंट्स में से एक आपका है memorandum of association, ठीक है, जिसकी डेफिनेशन आपकी दी गई है सेक्शन 2 सबसेक्शन 56 के अंदर कंपनीज एक्ट के, ठीक है, जो कि ये बोलता है memorandum means memorandum of association of a company as originally framed और altered from time to time in pursuance of any previous company law और ऑफ this act. मतलब memorandum of association जो है आपका वो ऐसा डॉक्यूमेंट है जो कि ओरिजिनली फ्रेम किया गया हो या फिर टाइम टू टाइम चेंज किया जाता हो, ठीक है। इसको मतलब ओरिजिनली फ्रेम भी करते हैं और टाइम टू टाइम इसमें चेंजेस भी होते रहते हैं in pursuance of any previous company law और this act. This act मतलब कंपनीज एक्ट 2013 के अंडर या फिर इससे पहले अगर कोई company law था तो उसके अंदर, ठीक है। तो ये होता है हमारा memorandum of association. बहुत ज़्यादा क्लियर आपका डेफिनेशन नहीं है ये, तो इसको हम अगर नॉर्मल शब्दों में हम अपने बताएं कि memorandum of association क्या होता है, तो देखो वो एक बेसिक डॉक्यूमेंट होता है जो कि हर company के फॉर्मेशन के लिए यूज़ होता है, ठीक है, लग चाहिए ही होता है। और ये कंपलसरी डॉक्यूमेंट होता है, चाहे आपकी पब्लिक company हो या फिर प्राइवेट company हो या फिर वन पर्सन company हो, किसी भी टाइप की company हो, ये एक बेसिक और कंपलसरी डॉक्यूमेंट है जो कि लगता ही है हर company के फॉर्मेशन में, ठीक है। और memorandum of association में देखो ये बताया गया होता है कि company क्या-क्या काम कर सकती है, company क्या काम नहीं कर सकती है, company की क्या पावर्स हैं, ठीक है, किस, अ, अपनी company जो है वो किन चीज़ों के अगेंस्ट नहीं जा सकती है। Company अगर देखो अपनी पावर के अगेंस्ट जाके काम करती है, company को अगर company का स्कोप बता रखा है, ठीक है, और उस स्कोप के बाहर जाके अगर company कोई भी काम करती है तो वो हमारा अल्ट्रा वायर्स होता है, ठीक है, तो वहाँ पे वो चीज़ वॉइड बन जाती है बियॉन्ड पावर्स अगर आप कोई काम करते हो तो, ठीक है। तो company का पूरा स्कोप, company किस पर्पज़ के लिए बनाई गई है, company क्या-क्या कर सकती है, नहीं कर सकती है, वो सारी चीज़ें memorandum of association में आपकी बताई गई होती हैं, ठीक है। और इसको memorandum of association को company का चार्टर या फिर कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ company भी बोलते हैं। कई बार एग्जाम्स में पूछ लेता है कि चार्टर ऑफ the company के बारे में शॉर्ट नोट लिखो या फिर कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ company क्या होता है, ठीक है। तो ये memorandum of association को ही बोलते हैं चार्टर ऑफ द company और कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ द company, ठीक है। अब memorandum of association किस पर्पस के लिए लगाया जाता है, ठीक है, किस पर्पस के लिए होता है, तो देखो ये इसलिए लगाया जाता है ताकि जो आपके कंपनी के शेयर होल्डर्स हैं, क्रेडिटर्स हैं, उनको पता चल सके कि कंपनी की क्या रेंज है, कंपनी की कहाँ तक काम कर सकती है, क्या-क्या काम कर सकती है, तभी तो वो कंपनी में इन्वेस्ट करेंगे ना। उनको जब पता होएगा कि कंपनी किस पर्पस के लिए बनाई गई है, तो यही पर्पस होता है memorandum of association का, ठीक है। अब ये ब-, जैसा कि मैंने आपको बताया, कंपनी का चार्टर भी बोलते हैं इसको, मेन डॉक्यूमेंट होता है ये। तो इसमें देखो जो चेंजेस करने होते हैं कई बार कि हाँ इसमें हमें कुछ चेंजेस करने हैं, कंपनी कहती है, तो देखो कंपनी इसमें अगर मतलब चेंजेस करने हैं तो बार-बार चेंजेस करना इसमें अच्छा नहीं होता है, ठीक है, अलाउड नहीं होता है फ्रीक्वेंटली चेंजेस करना, ठीक है। लेकिन हाँ ऐसा नहीं है कि आप बिल्कुल भी चेंज नहीं कर सकते, एक बार आपका MOA बन गया तो आप इसमें कुछ भी चेंज ही नहीं कर सकते। चेंज कर सकते हो लेकिन काफ़ी रिस्ट्रिक्शंस होती हैं, ठीक है, फ्रीक्वेंटली इसको चेंज करना अच्छा नहीं रहता है, ठीक है। तो कब आप इसको चेंज कर सकते हो वो देखो। सेक्शन 13 जो है वो कहता है कि अगर आपको कैपिटल के अलावा कुछ भी चेंज करना है MOA में तो उस, वो आपको एक स्पेशल रिजोल्यूशन पास करना पड़ेगा। लेकिन अगर आपको कैपिटल के रिगार्डिंग कोई चीज़ चेंज करनी है, ठीक है, कैपिटल क्लॉज अपना चेंज करना है, क्लॉज क्या होता है, देखो memorandum में अलग-अलग क्लॉज होते हैं, जैसे आपके चैप्टर में अलग-अलग कंटेंट्स होते हैं ना, अलग-अलग टॉपिक्स होते हैं, वैसे ही memorandum में अलग-अलग क्लॉजेज होते हैं, ठीक है। तो अगर आपको कैपिटल क्लॉज चेंज करना है, ठीक है, उसमें कुछ चेंजेस करने हैं, तो आप एक ऑर्डिनरी रिजोल्यूशन पास करके भी चेंज कर सकते हो, ठीक है। लेकिन अगर आपको कैपिटल क्लॉज के अलावा कुछ चेंज करना है, अदर क्लॉजेस चेंज करने हैं, तो उसके लिए आपको एक स्पेशल रिजोल्यूशन पास करना पड़ेगा, ठीक है। और जो देखो आपका memorandum of association है, इसमें अगर आपको नेम वगैरह चेंज करवाना है कंपनी का, ठीक है, तो वहाँ पे आपको सेंट्रल गवर्नमेंट से आपको अप्रूवल लाना पड़ेगा अगर आपको नेम क्लॉज में चेंज करने हैं, या फिर अगर आप अपना रजिस्टर्ड ऑफिस एक जगह से दूसरी जगह कहीं शिफ्ट कर रहे हो, एक स्टेट से दूसरी स्टेट में, ठीक है, और वो आपको ऑफिस का एड्रेस चेंज करना है कुछ भी, ठीक है, तो उसके लिए आपको सेंट्रल गवर्नमेंट से अप्रूवल लाना पड़ेगा, तभी आप चेंज कर सकते हो MOA में, ठीक है। तो ओवरऑल अगर आपको कुछ भी चेंज करना है MOA में, ठीक है, तो उसके लिए हमारे कंपनीज एक्ट 2013 के अंदर पूरा प्रोसीजर बताया गया है कि आपको अगर ये क्लॉज चेंज करना है तो ये सारी चीज़ें नेसेसरी होंगी, ये सारे डॉक्यूमेंट्स आपको लगाने पड़ेंगे, ठीक है। तो ये आपको MOA में कुछ भी चेंज करना है तो उसका एक पूरा प्रोसेस प्रोसेस होएगा, ठीक है, और इजी नहीं होता है इसको बार-बार चेंज करना, क्योंकि मेन डॉक्यूमेंट होता है कंपनी का, इसलिए फ्रिक्वेंटली इसको हम चेंज नहीं कर सकते हैं। लेकिन हाँ, ऐसा नहीं है कि MOA को आप बिल्कुल भी कभी भी चेंज नहीं कर सकते हो, चेंज हो सकता है अगर आप पूरा प्रोसीजर फॉलो करते हो, ठीक है, जो भी अपना एक्ट के अंदर बताया गया है, तभी आप हमारे MOA को चेंज कर सकते हो। तो ये था देखो आपका memorandum of association का फर्स्ट वीडियो है आपका, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि MOA के क्या कौन-कौन से क्लॉजेज होते हैं, ठीक है, या फिर और भी बहुत सारी चीज़ें, article of association भी आपका देखो एक इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट है और इससे भी क्वेश्चन आता है। तो एक एक करके सारे टॉपिक्स को एक एक वीडियो में कवर करेंगे। सो वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना।